नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपको अपने यूट्यूब चैनल में। और आज हम लेके आए हैं आपको करंट के कुछ बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देख लेते हैं, पहला हमारा क्वेश्चन है राष्ट्रमंडल खेल। तो राष्ट्रमंडल खेल से या हमारे जितने भी करंट में हमारे क्वेश्चन हुए हैं सबको हम इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आप पहली बार मेरी चैनल में विजिट कर रहे हैं तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए और जो लोग मेरे चैनल से जुड़ चुके हैं उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो राष्ट्रमंडल, तो दोस्तों इस बार को जो हमारा राष्ट्रमंडल खेल हुए थे 2018 के, तो हमारे ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में हुए थे। तो क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि जो इस बार को राष्ट्रमंडल खेल 2018 में हुए हैं तो वो कौन सा संस्करण है? तो हमारा 21वां संस्करण है जो हमारा ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में खेले गए थे। इसका हमारा आदर्श वाक्य क्या था? तो आदर्श वाक्य हमारा था साझा करें ड्रीम। नेक्स्ट हमारा है कि आज जो राष्ट्रमंडल इस बार खेले गए उसका हमारा शुभंकर क्या था? तो शुभंकर हमारा था बौरोबी। मतलब ये शुभंकर हमारा जो बौरोबी था इसको हम लोग बोल सकते हैं कि प्रतीक चिन्ह। नेक्स्ट हमारा है बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हमारे कौन है? तो हमारे हैं हिमंत विश्व शर्मा और ये हमारे चार वर्षों के लिए बनाए गए हैं। नेक्स्ट हमारा है किस टीम ने नेपाल में आयोजित दक्षिण एशियाई अंडर बारह टेबल टेनिस चैंपियनशिप जीत ली है? तो हमारा वो है भारत। नेक्स्ट हमारा है एन सिक्की रेड्डी, एन सिक्की रेड्डी जिनकी हाल ही में, हा, जिनको हाल ही में अर्जुन पुरस्कार के लिए सिफारिश की गई है, वह किस खेल से संबंधित है? तो वो हमारे बैडमिंटन से संबंधित हैं और ये हमारी 2018 के राष्ट्रमंडल खेल में स्वर्ण पदक भी जीता था। तो इस कारण से ये क्वेश्चन हमारा बहुत ही आईएमपी बन सकता है आपके अगले वाले एग्जाम में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है अमेरिका के नए विदेश मंत्री कौन है? अमेरिका के नए विदेश मंत्री वो हमारे हैं माइक पोम्पियो। माइक पोम्पियो ये हमारे इसके पहले जो हमारे थे वो रेक्स, रेक्स टिलरसन की जगह लिया है माइक पोम्पियो। नेक्स्ट हमारा है 2019 प्रवासी भारतीय विश्व का जो दिवस है उसे आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो दोस्तों ये हमारा वाराणसी में किया जाएगा और ये हमारा पंद्रहवां संस्करण है। इसे हमेशा जनवरी में हमारा 9 जनवरी से मनाते हैं और इसका 2014वां संस्करण जो हमारा था वो बेंगलुरु में आयोजित किया गया था। तो दोस्तों इसका एक करंट हमारा ये है, इस बार ये करंट आया है कि हमारा भारतीय प्रवासी जो दिवस है, भारतीय प्रवासी जो दिवस है तो इसको हम कितने वर्षों के अंतराल में बनाए मनाया जाएगा? तो ये अब दो दो वर्षों के अंतराल में बनाया जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है हाल ही में जम्मू कश्मीर की नए उप मुख्यमंत्री कौन है? तो उन्हें चुना गया है कविंदर गुप्ता को और कविंदर गुप्ता जो हैं वो निर्मल सिंह की जगह लेंगे। और वहाँ की हमारी जो मुख्यमंत्री हैं आपको भी पता है महबूबा मुफ्ती हैं। तो आगे देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, बार्क ने बार्क ने भारतीय सशस्त्र बलों के लिए नई पीढ़ी की बुलेट प्रूफ जैकेट विकसित की है, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है हमारा भाभा कवच। दोस्तों नाम क्या है? भाभा कवच। तो यहाँ पर पूछा यह जाता है कि जो बार्क है तो बार्क का फुल नाम क्या है? तो बार्क का फुल नाम हमारा है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। तो ये भी पूछा जाता है भाभा जो कवच हमारा बना हुआ है वो किस मटेरियल से बनाया गया है? तो ये हमारा है बोरान कार्बाइड और कार्बन नैनोट्यूब पॉलीमर से मिश्रण से बनी हुई है। ये हमारी दोस्तों कैसी है? सस्ती है और हल्की भी है। तो दोस्तों ये भी हमारा बनता है क्वेश्चन कि इसके हमारे भाभा के जो हैं बार के हमारे हैं डायरेक्टर, वो हमारे डायरेक्टर कौन है? तो इसके डायरेक्टर हमारे हैं के एन के एन व्यास, के एन व्यास। इसके बाद अगला हमारा है यहाँ पर हेडक्वार्टर इसका कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर हमारा भाभा रिसर्च जो हमारा है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, इसका हमारा हेडक्वार्टर है मुंबई में। नेक्स्ट हमारा फाउंडर कौन है? तो फाउंडर हमारे हैं होमी जी भाभा, होमी जहांगीर भाभा। नेक्स्ट हमारा है कि फाउंडेड कब हुआ था, मतलब इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हमारी तीन जनवरी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को हुई थी। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं बीसीसीआई ने भारतीय क्रिकेटरों को अर्जुन पुरस्कार देने के लिए सिफारिश की है, तो वो कौन से दो भारतीय हैं जिनको अर्जुन पुरस्कार देने के लिए घोषणा की है? तो वो हमारे स्मृति मंधाना और शिखर धवन है, इनको इस बार को जो अर्जुन पुरस्कार देने के लिए सिफारिश की गई है।
किस राज्य ने किस राज्य ने प्रवासी पेंशन योजना शुरू की है? तो ये हमारा है केरला, जिसने प्रवासी पेंशन योजना शुरू की है। और यहाँ पर जो हो दिया जाएगा वो 2000 प्रति माह दिया जाएगा और ये हमारा जो दिया जाएगा 60 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को दिया जाएगा। तो दोस्तों ये भी बनता है हमारा कि केरल के मुख्यमंत्री कौन है? तो केरल के मुख्यमंत्री हमारे पिनराई विजयन हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हमारा 24 अप्रैल से मनाया गया है। यह हमारा 2010 में मनमोहन सिंह द्वारा राष्ट्रीय राज दिवस का उद्घाटन किया गया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, यूएन में किस दिन को अंग्रेजी भाषा दिवस मनाया गया? तो 23 अप्रैल को हमारा अंग्रेजी भाषा दिवस मनाया गया, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर क्वेश्चन ये होते हैं कि यूएनओ में हमारी जो आधिकारिक भाषाएँ हैं तो कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है? तो हमारी कितनी भाषाओं को दी गई है? छः भाषाओं को। एक हमारी है चाइनीज और एक फ्रांस की हमारी है फ्रेंच, अरबी, रशियन, अंग्रेजी और स्पेनिश। यहाँ पर दो है, अंग्रेजी अंग्रेजी और जो हमारी होती है फ्रेंच, दो भाषाएँ ऐसी हैं जिनको कार्यकारी भाषाएँ कहा जाता है। नेक्स्ट हमारे यहाँ पर क्वेश्चन हमारा है कि इसकी स्थापना कब हुई थी? मतलब यूएनओ की हमारी जो स्थापना हुई थी, तो यूएन की स्थापना हमारी हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी।
इसका मुख्यालय हमारा कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय हमारा कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है। अगली बात कर लेते हैं यहाँ पर किसे टी ट्वेंटी मुंबई लीग के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में रूप में नियुक्त किया गया है? तो सचिन तेंदुलकर को यहाँ पर मुंबई टी ट्वेंटी में नियुक्त किया गया था। नेक्स्ट हमारा है, किस फिल्म ने नब्बेवें अकादमी पुरस्कार से सर्वश्रेष्ठ फिल्म का ऑस्कर जीता है? तो the shape of the water ने इस बार नब्बेवें ऑस्कर अकादमी अवार्ड जीता है। मेघालय के नए मुख्यमंत्री कौन हैं? तो मेघालय के नए मुख्यमंत्री कोनराड संगमा हैं। नेक्स्ट हमारा है त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री, तो त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देव हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, खेल साहित्य महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो ये हमारा चंडीगढ़ में आयोजित किया गया। अगला क्वेश्चन है, नवजोत कौर नवजोत कौर किस खेल से संबंधित हैं? तो नवजोत कौर हमारे कुश्ती से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा, विश्व की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा शक्ति संयंत्र या स्थल कहाँ पर आयोजित की गई? तो हमारी कर्नाटक के पावागढ़ में आयोजित की गई। ये हमारी विश्व की सबसे बड़ी सौर सोलर प्लांट सिस्टम लगाया गया है। किसे हाल ही में गोदावरी गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो हमारा अमोल पालेकर को गोदावरी गौरव सम्मान से गोदावरी गोदावरी गौरव सम्मान से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है, भारत और फ्रांस के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास का नाम क्या है? तो हमेशा भारत और फ्रांस के बीच जो होता है संयुक्त सैन्य अभ्यास वो हमारा वरुण है और इस बार को 19 मार्च 2019 मार्च को गोवा में आयोजित किया गया था। अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत का पहला कृत्रिम बुद्धि केंद्र किस राज्य में स्थापित हुआ? तो भारत का पहला कृत्रिम बुद्धि केंद्र महाराष्ट्र में आयोजित किया गया, मतलब महाराष्ट्र में स्थापित किया गया है। भारतीय विज्ञान कांग्रेस, भारतीय विज्ञान कांग्रेस का 150वां महोत्सव कहाँ पर मनाया गया? तो इम्फाल में मनाया गया। मणिपुर की राजधानी हमारी है इम्फाल। यहाँ पर राष्ट्रीय विज्ञान जो हमारा विज्ञान का महोत्सव है, तो राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस का 150वां जो हमारा महोत्सव था वो इम्फाल में आयोजित किया गया। अगला हमारा है, ये बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन हमारा है, क्योंकि इस बार जैसे लोको पायलट में है तो उससे हमारे विज्ञान संबंधी आना है, तो उसमें हमारा है हैमर। ये दोस्तों एक हैमर है, तो हैमर अंतरिक्ष यान का निर्माण किस अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा किया गया है? तो यह हमारा नासा द्वारा किया गया है। तो यहाँ पर जो हैमर है, तो हैमर एक ऐसी डिवाइस है जो अंतरिक्ष से आने वाले जो उल्का पिंड होते हैं, तो उल्का पिंडों को क्या करेगा ये वहीं पर तोड़ देगा अंतरिक्ष में। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं, राष्ट्रमंडल खेल 2018 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो हमारा ऑस्ट्रेलिया, अभी मैंने बता दिया था, और इस बार को हमारा ऑस्ट्रेलिया ने प्रथम स्थान पर रहा भी है। आगे देखते हैं, अगला हमारा क्वेश्चन है, किसानों को 24 घंटे मुफ्त बिजली आपूर्ति करने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा बन गया है? तो तेलंगाना हमारा ऐसा राज्य है जहां पर किसानों को 24 घंटे मुफ्त बिजली दी जाएगी। अगला हमारा क्वेश्चन है, फरवरी 2018 में अंतर्राष्ट्रीय पक्षी महोत्सव कहां पर आयोजित किया जाएगा? तो हमारा कहां पर आयोजित किया गया? उत्तर प्रदेश में हमारा आयोजित किया गया, लखीमपुर में हमारे जो खीरी के पास हमारा है वहीं पर आयोजित किया गया था। नेक्स्ट हमारा है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के नए अध्यक्ष हमारे कौन है? तो हमारे के सिवान हैं, के सिवान हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2017-18 में भारत की जीडीपी का विकास दर कितनी रहेगी? तो हमारी कितनी रही है? तो 6.7 परसेंट रही है। अगला क्वेश्चन है, वह शहर जहां भारत का पहला कचरा महोत्सव आयोजित किया गया, तो वो हमारा छत्तीसगढ़ है, जहां पर भारत का पहला कचरा महोत्सव आयोजित किया गया। इसमें से कचड़े को कलेक्ट करके उसकी होली की तरह से जलाया गया और इसी को बोला गया है कचरा महोत्सव। नेक्स्ट हमारा है, वह राज्य जहां हाल ही में एक जिला एक उत्पाद परियोजना प्रारंभ की गई, तो एक जिला एक उत्पाद हमारी जो परियोजना लागू की गई उत्तर प्रदेश में लागू की गई है। हाल ही में भारत के सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का अनावरण किया गया है, उसका हमारा नाम है प्रत्युष। मगर विश्व का सबसे जो तेज सुपर कंप्यूटर है वो अभी हाल ही में अमेरिका के पास बनाया गया है, ठीक है, और मगर भारत का है प्रत्युष। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक speaking truth to the power के लेखक हमारे कौन है? तो हमारे पी चिदम्बरम हमारे इसके लेखक हैं। अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संगठन, अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संगठन आईएसए के पहले सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया? तो ये हमारा दिल्ली में किया गया। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन हमारा जरूरी हो सकता है क्योंकि यह आईएसए का हमारा पहला आयोजन है और हमारा तो दिल्ली में हुआ है। नेक्स्ट हमारा है, नेपाल की पहली महिला राष्ट्रपति का नाम क्या है? तो नेपाल की पहली महिला राष्ट्रपति का नाम है विद्या देवी भंडारी। और ये भी हमारा क्वेश्चन बन सकता है कि नेपाल की पहली महिला राष्ट्रपति का नाम क्या है, तो विद्या देवी भंडारी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, a brief history of the time के लेखक हमारे कौन है? तो हमारे स्टीफन है, स्टीफन हॉकिंग, जिनका हाल ही में क्या हुआ था, इस 2018 में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो इनकी ढेर सारी हमें बुकें हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन है? तो बैडमिंटन एसोसिएशन के नए अध्यक्ष हमारे हिमंत विश्व शर्मा है। देश में सबसे साफ हवाई अड्डा, तो क्वेश्चन ये दोस्तों हमारा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि देश में सबसे साफ हवाई अड्डा किसको घोषित किया गया है? तो मंगलौर अंतर्राष्ट्रीय अड्डा को घोषित किया गया है, जो हमारा बंगलौर में पड़ता है। अगर हम आपसे पूछे कि देश का सबसे प्रदूषित शहर शहर कौन सा है, तो हमारा कानपुर है। और सबसे जो हमारा सबसे स्वच्छ है तो हमारा कौन सा है, वो हमारा है इंदौर, इंदौर रहेगा, ठीक है। और अगर हम आपसे पूछे इसी पर कि कौन सा भारत का कौन सा रेलवे स्टेशन सबसे प्रदूषित घोषित किया गया है, तो इस बार कानपुर का रेलवे स्टेशन सबसे प्रदूषित घोषित किया गया है। नेक्स्ट हमारा है, किस देश ने नवीनतम अंतर महाद्वीपीय प्रक्षेपास्त्र सरमत का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो वो हमारा देश है रूस, जिसने सफलतापूर्वक सरमत का परीक्षण किया है। क्वेश्चन अगला है, बी एस फोर ग्रेड ईंधन को बी एस सिक्स में बदलने वाला देश का पहला शहर कौन सा है? तो हमारा नई दिल्ली है, जिसने प्रदूषण को कम करने के लिए बी एस फोर ईंधन को चेंज करके बी एस सिक्स में बदल दिया है। तो ये हमारा क्वेश्चन इससे ये बन सकता है कि इसने घोषित किया है कि 2019 तक तेरह महानगरों में बी एस फोर की जगह हम बी एस सिक्स में बदल देंगे। अगला क्वेश्चन है, किस टकसाल से तीन सौ पचास रुपये का सिक्का जारी किया जाएगा? तो हमारा मुंबई है और ये मुंबई से इस बार टकसाल से जारी किया जाएगा और ये श्री गुरु गोविंद सिंह के जन्म दिवस पर हमारा आयोजित किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यहाँ पर कि राष्ट्रीय जांच एजेंसी का पहला महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो राष्ट्रीय जांच एजेंसी का पहला महानिदेशक जो नियुक्त किया गया है विनीत जोशी को नियुक्त किया गया है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही आईएमपी है कि राष्ट्रीय जांच एजेंसी का पहला महानिदेशक विनीत हमारे जोशी है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में बाबा साहब बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का नाम क्या लिखा जाने का फैसला लिया गया है? तो डॉक्टर भीमराव जी अंबेडकर का नाम अब हो जाएगा डॉक्टर भीमराव राम जी अंबेडकर नाम लिया जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसे हम भारत सरकार ने प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया है? तो हमारे कृष्णा स्वामी विजय राघवन को हमारा वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन हमारा है, वर्ष 2018 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो कुल हमारे पचासी लोग हैं जिनको पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इनमें से हमारे तीन लोगों को जो दिया गया है पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है, नौ लोगों को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है और तिहत्तर लोगों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। दोस्तों, अगर किसी को भारत रत्न दिया जाता है तो इन तीन में किसी को हमको पाना अनिवार्य होता है। तो यहाँ पर पूछा जाएगा क्वेश्चन आपसे कम से कम वाले में कि किन तीन लोगों को पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया है? तो हमारे हैं गुलाम मुस्तफ़ा खान, इनको कला के क्षेत्र में, इलैया राजा को कला के क्षेत्र में और पी परमेश्वरन को शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में दिया गया है। तो हम लोग यहाँ पर जो पी परमेश्वरन या हमारे ये हैं तो इनको हम ट्रिक से पढ़ लेते हैं कैसे कि जैसे गुलाम मुस्तफ़ा खान है, इलैया राजा, पी परमेश्वरन, माना कोई हमारे गुलाम है, जो गुलाम है तो उन्होंने क्या किया कि कड़ी तपस्या की और कड़ा, कड़ी तपस्या जब की तो क्या हो गए, उनको परमेश्वर की प्राप्ति हो गई। गुलाम थे, उन्होंने कड़ी तपस्या की तो उनको परमेश्वर की प्राप्ति हो गई। तो कुछ लोगों ने कहा क्या इलैया राजा, मतलब ये लो पहले तो गुलाम थे और ये तो अब परमेश्वरन बन गए, ठीक है। ये लो पहले ये गुलाम थे, अब हमारे क्या ये परमेश्वरन बन गए। ठीक है, तो ये शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में पाए। नेक्स्ट हम लोग आगे देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, नागालैंड के मुख्यमंत्री के रूप में हाल ही में किसने शपथ ली है? तो नागालैंड के मुख्यमंत्री के रूप में हाल ही में नेफ्यू रियो ने शपथ ली है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस क्रिकेट टीम को पहली बार एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने का दर्जा दिया गया है? तो हमारी नेपाल टीम है जिसने इस बार अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेल में पहला हमारा दर्जा प्राप्त कर चुकी है। नेक्स्ट हमारा है कि सिप्री की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में हथियारों का सबसे बड़ा खरीदार कौन सा देश बन गया है? तो भारत हमारा है दुनिया का सबसे बड़ा हथियारों को खरीदार बन गया है। तो क्वेश्चन हमारा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये भी हमारा क्रिकेट से संबंधित है और ये भी हमारा है। नेक्स्ट है, वनों की कटाई पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो वनों पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश हमारा नॉर्वे है। ठीक है, नॉर्वे को हम अर्धरात्रि का जो सूर्य का देश बोलते हैं वो नॉर्वे को ही बोलते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, विश्व में मतलब इक्कीसवें विश्व मानसिक स्वास्थ्य सम्मेलन, इक्कीसवें विश्व मानसिक स्वास्थ्य सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो नई दिल्ली में किया गया और ये हमारा है। नेक्स्ट हमारा है नीति आयोग। तो नीति आयोग से दोस्तों क्वेश्चन हमारे काफ़ी बढ़ रहे हैं, इस समय एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन हमारा ये है कि नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या होगा? तो नीति आयोग का फुल फॉर्म है national national institute for transforming transforming India. ठीक है, और इसका हमारा नीति आयोग का जो गठन हुआ था तो हमारा 1 जनवरी 2015 को इसका गठन हुआ था। इसके हमारे अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र मोदी जी हैं इसके हमारे अध्यक्ष। क्वेश्चन हमारा यह हुआ था, अभी पूछा गया था, इसके हमारे उपाध्यक्ष कौन है? तो हमारे नीति आयोग के उपाध्यक्ष हमारे राजीव कुमार हैं। और इसके सीईओ कौन है हमारे? तो हमारे इसके सीईओ अमिताभ कांत जी हैं। ठीक है, नीति आयोग के जो हमारे सीईओ हैं वो हमारे अमिताभ कांत जी हैं। अगला हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं, कुछ कुछ आयोग हैं उनके हमारे अध्यक्ष के बारे में। तो भारत के संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हमारे कौन हैं? तो प्रोफेसर डेविड आर सिमिल हैं, जो हमारे संघ लोक सेवा मतलब यूपीएससी के हमारे अध्यक्ष हैं। यूपीएससी मतलब हुआ यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के हमारे अध्यक्ष हैं प्रोफेसर डेविड आर सिमिल। तो यहाँ पर पूछा जाता है कि यूपीएससी की जो स्थापना हुई थी तो कब हुई थी? तो हमारी 1 अक्टूबर 1926 ईस्वी को हमारी यूपीएससी की स्थापना हुई थी। आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे 21वें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो 21वें विधि आयोग के अध्यक्ष हमारे बलबीर सिंह चौहान जी हैं। 21वें विधि आयोग के अध्यक्ष बलबीर सिंह चौहान हैं। और ये जो हमारा विधि आयोग का गठन किया गया था वो हमारा 1834 ईस्वी में इसका गठन किया गया था।
प्रथम हमारे अध्यक्ष इसके कौन थे? तो हमारे लॉर्ड मैकाले थे, जो लॉर्ड मैकाले को शिक्षा के क्षेत्र में जाना जाता है और भारत में अंग्रेजी की विस्तार हमारे इन्होंने ही किया था हमारा लॉर्ड विलियम बेंटिंक के शासनकाल में। अगला हमारा है राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष हमारी जो हैं ललिता कुमार मंगलम जी हैं। अगला हमारा है प्रथम हमारे इसके अध्यक्ष क्या थे, आपसे पूछेगा राष्ट्रीय महिला आयोग की हमारी प्रथम अध्यक्ष हमारी तो जयंती पटनायक थी। अगला क्वेश्चन हमारा है राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग के अध्यक्ष कौन है? यहाँ पर राष्ट्रीय बाल संरक्षण मतलब होता है कि छोटे बच्चों की हमारी संरक्षण करने के लिए एक आयोग बनाया गया है, राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग। तो इसमें से होता है कि राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग के हमारे अध्यक्ष कौन है? तो कुशल सिंह है। और राष्ट्रीय बाल संरक्षण की स्थापना जो की गई थी मार्च 2007 में की गई थी। अगला क्वेश्चन हमारा है कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष हमारे अमिताभ भट्टाचार्य जी हैं। सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष हमारे हैं तो सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष हमारे श्री न्यायमूर्ति अशोक कुमार माथुर हैं, मतलब इनको शॉर्टकट में बोलते हैं ए के माथुर। अगला क्वेश्चन हमारा है तो ये होता है सातवें वेतन का जो आयोग का गठन किया गया था 2014 में, तो वेतन आयोग के वेतन भत्तों का पेंशन जो हमारी इस बार बढ़ाई गई है सातवें वेतन में, वो ट्वेंटी थ्री पॉइंट फिफ्टी मतलब तेईस पॉइंट पचपन प्रतिशत की वृद्धि की गई है। ठीक है, अगला हमारा है पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हमारे कौन है? तो पंद्रहवें हमारे वित्त आयोग के अध्यक्ष हमारे ए के माथुर हैं, वो हमारे थे ए के माथुर, ये हमारे एन के सिंह हैं। ठीक है, पंद्रहवें वित्त आयोग के हमारे अध्यक्ष हमारे हैं एन के सिंह। नेक्स्ट हमारा है इसका जो पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन किया गया है वो बाईस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को गठन किया गया था। पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन हमारा बाईस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को किया गया था। तो ये भी हमारा होता है कि प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष हमारे कौन है? तो प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष हमारे केसी नियोगी होंगे, केसी नियोगी हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष, तो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष हमारे जस्टिस वांगला ऐश्वर्या, जस्टिस वांगला ऐश्वर्या को इसका अध्यक्ष हैं इस समय। और इसका गठन जो हमारा राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग का गठन किया गया था उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था, ठीक है, और स्थापना हमारे उन्नीस सौ तिरानवे में, और प्रथम हमारे इसके अध्यक्ष थे काका कालेलकर थे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है कि राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष, तो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष हमारे हैं नंद कुमार साई जी हैं। आगे हम लोग देख ले रहे हैं राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार आता है। राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष, तो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष हमारे एच एल दत्तू जी हैं। इसकी स्थापना हमारे अक्टूबर उन्नीस तिरानवे में की गई थी और इसके प्रथम हमारे अध्यक्ष रंगानाथ मिश्रा थे, रंगानाथ मिश्रा थे। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष, तो राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हमारे गैरुल हसन जी हैं और राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग का जो गठन किया गया था 17 मई उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी को किया गया था। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने ओडिशा के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है? तो हमारे बिहार का सौंपा गया था, ठीक है। और इस बार हमारा असम के कोई बिल्कुल हाल ही में चेंज हो चुके हैं, मगर उनका हमारा एग्जाम में इस समय नहीं आएगा। अगला हमारा विजय प्रहार अभ्यास का आयोजन कहाँ पर किया जा रहा है? तो विजय प्रहार अभ्यास का आरंभ हमारा जो किया जाएगा वो सूरतगढ़ में किया जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, विजय प्रहार अभ्यास का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? सूरतगढ़ में किया जाएगा। तो दोस्तों ये हमारे दोस्तों यहाँ पर संयुक्त सैन्य अभ्यास हैं, तो उन्हें पूछा जाता है कि कौन सा संयुक्त सैन्य अभ्यास किसके साथ जुड़ा हुआ है। तो गरुड़ जो हमारा है वो भारत और फ्रांस के बीच हमारा होता है, और हैंड इन हैंड तो हमारा भारत और चाइना के साथ में, hand in hand Bharat China के साथ में, इंद्र जो हमारा है भारत हमारा और रूस के साथ में, इंद्रधनुष भारत और ब्रिटेन के साथ में, मालाबार हमेशा होता है भारत और अमेरिका के बीच में, ये हमेशा बहुत आईएमपी है हमारा। सूर्य किरण भी आपका बहुत पूछा गया है लोको पायलट में कि सूर्य किरण हमारा भारत और नेपाल के बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास है। वरुण जो अभी हमारे बताया था कि वरुण हमारा फ्रांस और भारत के बीच में है, और जिमेक्स जो जिमेक्स हमारा संयुक्त सैन्य अभ्यास है वो हमारा भारत और जापान की जिमेक्स, जैसे जापान जैसे हमारा जिमेक्स, जिपिन जिमेक्स के साथ हमारा भारत और जापान है। भारतीय हॉकी पुरुष टीम के कोच हमारे हरिंदर सिंह थे। अगला है, किस जिले में गोवर्धन योजना शुरू की गई है? तो गोवर्धन योजना शुरू की गई है करनाल हरियाणा में। गोबर से बायोगैस पैदा करने के लिए हमारी योजना जो परियोजना स्टार्ट की गई है। किसने 2018 का अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स पुरस्कार जीता है? तो लुइस हैमिल्टन ने ये पुरस्कार जीता है और लगभग हमेशा ये पुरस्कार से जीतते रहते हैं। 2019 प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो हमारा वाराणसी में पंद्रहवां आयोजन किया जाएगा और अब प्रत्येक हमारा दो साल में इसका आयोजन किया जाएगा और इसका 2014 जो हमारा चौदहवां संस्करण था वो बेंगलुरु में आयोजित किया गया था। इस दिवस को मनाने की शुरुआत हमारी 2003 से हुई थी। अगला बात कर लेते हैं, जम्मू कश्मीर के नए उप मुख्यमंत्री कविंदर गुप्ता और निर्मल सिंह की जगह लिया था मुख्यमंत्री महबूदा महबूबा मुफ्ती थी। यहाँ पर है भारतीय सिनेमा के पिता, तो भारतीय सिनेमा के पिता हमारे हैं दादा साहब फाल्के और इनकी 148वीं जयंती ईस्वी हाल में मनाई गई है और इसमें जो जन्म हुआ था 30 अप्रैल 1870 ईस्वी को हुआ था। उन्नीस सौ ईस्वी में भारत की पहली फिल्म जो थी वो राजा हरिश्चंद्र थी, ठीक है। और इसी के साथ इन्होंने अपना निर्देशन शुरू किया था और प्रथम पुरस्कार जो दिया गया था वो हमारा उन्नीस उनसठ ईस्वी में देविका रानी को दिया गया था। तो 2017 का पुरस्कार किसको दिया गया है? तो हमारा 2017 का कवि जो हमारे विनोद खन्ना को दिया गया है। तो क्वेश्चन ये होता है कि अब तक हमारे दो दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिए गए हैं, कितने दिए गए हैं? तो उनचास अभी तक हमारे कुल हमारे उनचास पुरस्कार दिए जा चुके हैं। हमारे देश में सबसे लंबे समय तक सेवारत मुख्यमंत्री हमारे कौन बन गए हैं? तो हमारे पवन कुमार चामलिंग जो हैं, वो हमारे भारत के सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री के पद पर रह गए हैं, बन चुके हैं और ये उन्नीस सौ चौरानवे से अब तक हमारे मुख्यमंत्री के पद पर बने हुए हैं। आगे देख लेते अगला क्वेश्चन हमारा है 2018 का अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन किस देश में शुरू हुआ? तो क्वेश्चन बहुत ही आईएमपी हमारा है कि 2018 का अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन जो आयोजित किया गया है वो नेपाल में आयोजित किया गया है। 27 अप्रैल 2018 को किसने सर्वोच्च न्यायालय की पांचवी महिला न्यायाधीश के रूप में शपथ लिया है? तो इन्होंने क्या, किसने लिया है? इंदु मल्होत्रा ने 2018 में हमारे सर्वोच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ लिया है इंदु मल्होत्रा ने। बहुत ही आईएमपी है। तो क्वेश्चन हमारा ये बनता है कि पहली हमारी महिला न्यायाधीश कौन थी सुप्रीम कोर्ट की? तो फातिमा बीबी थी। अगला हमारा है, अगला हमारा है अब हर गाँव में बिजली की पहुँच है, राष्ट्रीय बिजली ग्रिड पर लाए जाने वाला आखिरी गाँव कौन सा है? मतलब कि ऐसा हमारा हर गाँव में बिजली पहुँच चुकी है, मगर ऐसा कौन सा गाँव है जहाँ पर हमारी लास्ट बिजली पहुँचाने का कार्य हुआ था? वो लेईसांग गाँव है जो हमारे मणिपुर में पड़ता है।
ये जो थी हमारी योजना के तहत, ठीक है। अगला हमारा है तो मणिपुर का राजकीय फूल क्या है? तो मणिपुर का राजकीय फूल हमारा है सिरुई लिली, सिरुई लिली। अगला क्वेश्चन है, अंकिता रैना किस खेल से संबंधित है? तो अंकिता रैना जो खेल से संबंधित हैं वो हमारी टेनिस से संबंधित है। नेक्स्ट हमारा है सीतांशु यशचंद किस क्षेत्र से संबंधित है? तो सीतांशु हमारे जो संबंधित हैं वो कविता से संबंधित हैं और इन्होंने 2017 में सरस्वती सम्मान से पुरस्कृत किया गया था और वखार एक हमारी कविता लिखा था, तो उन्हीं से इनको क्या किया गया था, उनको सरस्वती सम्मान से पुरस्कृत किया गया था। और ये जो सरस्वती सम्मान होता है वो हमारा बिरला बिड़ला फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है। लास्ट हमारा क्वेश्चन है 26 अप्रैल 2018 को कहां पर भारत की सबसे पहली औद्योगिक और सौर माइक्रोग्रिड को चालू करने की घोषणा की गई है? तो हमारे बड़ोदरा में चालू की गई है और स्वीडिश कंपनी द्वारा यह हमारी जो औद्योगिक सौर माइक्रो मतलब सोलर सिस्टम सिस्टम जो किया गया है वो बड़ोदरा में और स्वीडिश कंपनी द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि 2018 की महत्वपूर्ण नियुक्तियाँ, तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हमारे दीपक मिश्रा जी हैं। महान्यायवादी मतलब अटॉर्नी जनरल हमारे कौन है? तो हमारे अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल जी हैं। और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक मतलब कैग, तो कैग हमारे हैं राजीव महर्षि। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो एन के सिंह है। नीति आयोग के उपाध्यक्ष, तो नीति आयोग के उपाध्यक्ष हमारे राजीव कुमार। मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो मुख्य चुनाव आयुक्त ओम प्रकाश रावत हैं। और अगला हमारा है चुनाव आयुक्त, तो, तो ये जो चुनाव आयुक्त होता है तो इसमें से मतलब चुनाव आयोग होता है उसमें तीन लोग होते हैं, एक मुख्य होते हैं, दो हमारे अन्य, तो वही दो अन्य हमारे सुनील अरोड़ा और अशोक लवासा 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 जी हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है लोकसभा के अध्यक्ष, तो वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष हमारे सुमित्रा महाजन महाजन जी हैं। लोकसभा उपाध्यक्ष हमारे हैं एम थम्बी दुरई। अगला है राज्यसभा के उपसभापति, तो राज्यसभा के उपसभापति हमारे पीजे कुरियन है। राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष, तो राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष हमारे ललिता कुमार मंगलम हैं। अगला क्वेश्चन हमारा भारतीय प्रतिभूति एवं विनियामक बोर्ड मतलब सेबी के अध्यक्ष हमारे जो हैं वो अजय त्यागी जी हैं। अगला क्वेश्चन हमारा रेलवे बोर्ड अध्यक्ष हमारे कौन है? तो रेलवे बोर्ड अध्यक्ष हमारे हैं अश्विनी लोहानी हैं। वित्त मंत्री एवं रेलवे और कोयला मंत्री हमारे इस बार जो सौंपा गया है तीनों हमारा दे दिया गया है, पीयूष गोयल जी को दे दिया गया है, कार्यभार सौंप दिया गया है। तो पूछा जाता है अगला कि रक्षा मंत्री वर्तमान में कौन है? तो रक्षा मंत्री हमारे निर्मला सीतारमण जी हैं, निर्मला सीतारमण है। अगला क्वेश्चन दोस्तों है विदेश सचिव, तो विदेश सचिव हमारे कौन है? विजय केशव गोखले इस समय विदेश मतलब विदेश सचिव हैं। लोकसभा में विपक्ष के नेता इस बार को नहीं चुने गए हैं, मतलब कि इस बार को जो लोकसभा हुई थी तो इसमें कोई विपक्ष का नेता नहीं था। राज्यसभा में विपक्ष के नेता जो हैं वो हमारे गुलाम नबी आजाद हैं। रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ का महानिदेशक हमारे कौन है? तो धर्मेंद्र कुमार हैं। अगला है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो, तो इसरो के हमारे जो अध्यक्ष हैं तो हमारे हैं डॉक्टर के सिवन जी हैं। सार्क दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग के महासचिव हमारे हैं तो अमजद हुसैन बी सियाल हैं, अमजद हुसैन बी सिहाल सियाल। एशियाई विकास बैंक एडीबी एडीबी के हमारे जो अध्यक्ष हैं वो ताकेहिको नकाओ हैं और एडीबी का जो अध्यक्ष बनता है वो हमेशा किसी जापानी को ही दिया जाता है और ये नाम भी हमारा है एक जापानी है ताकेहिको नकाओ, जापान के हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के महानिदेशक हमारे कौन हैं? तो क्रिस्टीन लगार्ड हैं और ये हमारे फ्रांस के हैं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और इसका हमारा मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। अगला है विश्व बैंक के अध्यक्ष, तो विश्व बैंक मतलब वर्ल्ड बैंक, तो वर्ल्ड बैंक के हमारे जो अध्यक्ष हैं जिम योंग किम हैं और ये दक्षिण कोरिया के हैं।
अगला हमारा है विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक। तो डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक हमारे हैं doctor Tedros doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus, ये इथोपिया के हैं। अगला है संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ के महासचिव। तो यूएनओ के महासचिव वर्तमान में हमारे हैं एंटोनियो गुटेरस और ये हमारे पुर्तगाल के हैं। नाबार्ड अध्यक्ष, जो नाबार्ड के हमारे अध्यक्ष हैं हर्ष कुमार भनवाला हैं और ये हमारे 2013 से अभी भी इस पद पर बने हुए हैं। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक मतलब सिडबी के हमारे महानिदेशक कौन है? तो हमारे मोहम्मद मुस्तफ़ा जी इससे हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर लेना और आपको दूसरा पार्ट ही बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे। और हमेशा आपको मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहना है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।